Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पटवारी भर्ती परीक्षा के लिए हिंदी व्याकरण में दोस्तों संज्ञा से संबंधित, संज्ञा, ठीक है, संज्ञा से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप 50 प्रश्न लेके आया हूं। दोस्तों ये 50 प्रश्न देखने के बाद में आपका जो संज्ञा का टॉपिक है वो पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। इंदु यह मिठाई सुधा के लिए लाई है, इस वाक्य में कारक है। अब देखिए यहाँ पे कारक का नाम आया है, ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूं कि अपन संज्ञा में कारक क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं संज्ञा। तो दोस्तों जो संज्ञा है इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है नाम। इसका अर्थ क्या होता है? नाम। यस, जैसे देखिए जिस प्रकार काम को क्रिया कहते हैं उसी प्रकार नाम को संज्ञा कहते हैं। अगर अपन इसकी परिभाषा देखें तो देखिए किसी भी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, भाव या दशा के नाम को संज्ञा कहते हैं। आ गया नाम, यानी कि संज्ञा का मतलब क्या है? नाम, ठीक है। अब देखिए संज्ञा शब्दों के रूप लिंग, वचन, कारक से परिवर्तित हो जाते हैं। याद रखना, संज्ञा शब्दों के रूप लिंग, वचन तथा कारक से परिवर्तित हो जाते हैं। लड़का, लड़की, लड़के, लड़के से, लड़के का, ठीक है। इसलिए जो वचन, कारक वो भी इसी में आएंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखें इंदु यह मिठाई सुधा के लिए लाई है, तो इसमें कारक कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कारक है दोस्तों संप्रदान, यानी कि के लिए। समझ में आ गया? संप्रदान कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, यानी कि के लिए इसमें आ रहा है ना, तो इसमें संप्रदान इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए पंडित का स्त्रीलिंग है, तो दोस्तों पंडित का स्त्रीलिंग क्या होगा वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए पंडित, चार ऑप्शन मैं आपके देख रहा हूं, दिखा रहा हूं दोस्तों। ये देखिए, देखिए पंडिताई, पंडियाई, पंडित्य, पंडिताइन। तो पंडित का जो स्त्रीलिंग रूप होगा वो होगा दोस्तों पंडिताइन। क्या होगा? पंडिताइन। तो इसका राइट आंसर दोस्तों लास्ट वाला यानी कि डी नंबर वाला ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पंडिताइन, ठीक है। आगे देखिए चुनना का भाववाचक संज्ञा है चुनना, ठीक है, यहाँ पे शब्द दे रखा है चुनना, इसका भाववाचक संज्ञा है वो क्या बन जाएगा? तो दोस्तों देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो भाववाचक संज्ञा है वो कहते किसे हैं।
देखिए दोस्तों, इसमें वे शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के भाव या दशा का बोध कराते हैं उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा का कोई आकार नहीं होता, याद रखना, भाववाचक संज्ञा का कोई आकार नहीं होता, इसे केवल महसूस किया जाता है। तो देखिए आपको यहाँ पे ऐसे शब्द आएंगे जो सिर्फ और सिर्फ अपन उनको महसूस कर सकते हैं, लेकिन उनका कोई आकार नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चुनना, इसका भाववाचक संज्ञा बनेगा दोस्तों चुनाव। क्या बनेगा? चुनाव, ठीक है। तो इसका राइट आंसर चुनाव हो जाएगा, ठीक है। चुनना का भाववाचक संज्ञा चुनाव। नेक्स्ट है, आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, इनमें से जातिवाचक संज्ञा कौन सी है? अब देखिए मैंने भाववाचक संज्ञा बता दिया आपको, अब मैं आपको जातिवाचक संज्ञा के बारे में बताऊंगा। देखिए जातिवाचक संज्ञा का मतलब होता है जैसे जाति, जाति का मतलब को क्या होता है? वर्ग या समुदाय। तो इसकी परिभाषा क्या है? तो देखिए वे शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान की पूरी जाति का बोध कराते हैं उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लड़का, गधा, आदमी, ऊंट, लड़की, भेड़, औरत, बकरी, ठीक है। तो एक एक का नाम नहीं ले रहे, ठीक है, उसमें पूरी जाति का बोध आ गया। जैसे लड़का है, गधा है, तो एक गधा थोड़ी, गधे तो कई होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों चार ऑप्शन आपके सामने है। तो पहाड़, ठीक है, पहाड़ है, ये एक पहाड़ थोड़ी होता है, पहाड़ तो खूब सारे होते हैं, ठीक है। तो ये एक जाति का बोध करवा रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें पहाड़, इसका राइट आंसर, ठीक है, सी नंबर वाला ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया कि इनका कोई आकार नहीं होता। लोहा, गंगा, बनारस, घृणा, तो घृणा का कोई आकार नहीं होता, तो यहाँ पे घृणा है, ये भाववाचक संज्ञा है। क्या है? भाववाचक संज्ञा, याद रखना है आपको, ठीक है। आगे देखिए बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है? तो यहाँ पे बुढ़ापा, बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है? तो देखिए ये तो सबको पता होना चाहिए दोस्तों, और काफ़ी बार परीक्षा में पूछा भी जा चुका है, ठीक है, कि ये बुढ़ापा में कौन सी संज्ञा है। तो देखिए बुढ़ापा, इसमें दोस्तों भाववाचक संज्ञा है। कौन सी है? भाववाचक संज्ञा है बुढ़ापा में, ठीक है, याद रखना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बुढ़ापा। जैसे वीर, वीर का हो जाएगा वीरता, ठीक है, सच्चा का हो जाएगा सच्चाई, मीठा का मतलब हो जाएगा मिठास, ठीक है, ऐसे ही। आगे देखिए सात नंबर प्रश्न है, मोहन सो रहा है, इस वाक्य में मोहन किस रूप में है? मोहन सो रहा है, इस वाक्य में मोहन है वो किस रूप में है? तो दोस्तों मोहन है वो करता है, यहाँ पे क्या है? करता, क्योंकि मोहन ही तो करता है, ठीक है, क्योंकि यही तो सो रहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा करता है मोहन। कौन है? मोहन है, वो करता है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे चार ऑप्शन आप आपके सामने है, अच्छा, मधुर, सुंदर, अच्छाई, ठीक है। तो देखिए इसमें विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाई गई है इसमें, ठीक है, विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञा है वो इसमें बनाई गई है। जैसे विशेषण शब्द है इसमें, जैसे मान लो सच्चा, ठीक है, तो इसका दोस्तों भाववाचक संज्ञा क्या बनेगा? तो सच्चाई, ई और लग जाएगा ये इसके पीछे, ठीक है। ठीक उसी प्रकार अच्छा है, ये शब्द विशेषण है, ठीक है, लेकिन इसमें अगर अपन इसको भाववाचक संज्ञा का शब्द बनाएंगे तो इसमें ई जोड़ देंगे, यानी कि क्या हो जाएगा? अच्छाई, ठीक है। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें अच्छाई, ये भाववाचक संज्ञा है, ठीक है, और ये विशेषण है, तो इसमें अच्छाई इसका right answer D number option सही उत्तर। नेक्स्ट है नाइन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बहुत ही शानदार लेवल का प्रश्न है, जिस संज्ञा पद से किसी वर्ग के प्राणियों, वस्तु या संस्थाओं का बोध होता है वह है, तो उसको क्या बोलते हैं? तो मैंने अभी आपको बताया दोस्तों, किसी समूह का बोध होता हो, ठीक है, किसी वर्ग के प्राणियों वस्तुओं का बोध होता हो, यानी कि किसी वर्ग या समुदाय से मतलब होता है, वो है जातिवाचक संज्ञा से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, जातिवाचक संज्ञा। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, झगड़ना की भाववाचक संज्ञा है, तो झगड़ना की जो भाववाचक संज्ञा है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों, इसका अगर अपन देखिए झगड़ना, तो झगड़ना का अगर अपन भाववाचक संज्ञा करें तो दोस्तों इसका बनेगा क्या? झगड़ा। क्या बनेगा? झगड़ा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सॉरी, इसमें देखिए झगड़ा है, ठीक है, और झगड़ा का अगर अपन भाववाचक शब्द बनाए तो दोस्तों इसमें झगड़ना, झगड़ा, ठीक है, झगड़ा, झगड़ा इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो है सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, झगड़ा, ठीक है। आगे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, सर्व की भाववाचक संज्ञा है, सर्व की भाववाचक संज्ञा है, तो दोस्तों क्या हो जाएगा, वो है सर्वस्व, ठीक है, क्या हो जाएगा, सर्वस्व। ये दोस्तों सर्वनाम वाले शब्द हैं, ठीक है, जो ये सर्व है ये दोस्तों सर्वनाम वाला शब्द है, ठीक है, सर्वनाम वाला शब्द है। और इसका अगर अपन भाववाचक बनाएंगे तो जैसे सर्व का हो जाएगा सर्वस्व, निज का मतलब हो जाएगा निजतः, सब का मतलब हो जाएगा स्वत्व, अपना का मतलब हो जाएगा अपनापन या अपनत्व, तेरा का हो जाएगा तेरापन, मेरा का हो जाएगा मेरापन, ठीक है, पराया का हो जाएगा परायापन, अहम का हो जाएगा अहंकार, निज का हो जाएगा निजता। तो ये सर्वनाम वाले शब्द हैं, इनका दोस्तों इसमें पन और त्व, स्व, इन शब्द का इसमें ज़्यादा प्रयोग होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वस्व, ठीक है। इसमें देखिए बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वस्व, ठीक है। आगे देखिए इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, पेड़ से पत्ता गिरा वाक्य में कारक है। तो यहाँ पे देखिए पेड़ से पत्ता गिरा यानी कि अलग होने का भाव आ रहा है, तो इसमें अपादान कारक है। कौन सा कारक है? अपादान कारक, ठीक है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होने के लिए, तो अपादान में अलग हो रहा है ना, तो इसका अपादान इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है नदी संज्ञा है, तो दोस्तों नदी क्या है? तो दोस्तों नदी है ये जातिवाचक संज्ञा है। क्या है? जातिवाचक संज्ञा है नदी, ठीक है। नदी, पंखा, कलम, बकरी, औरत, आदमी, पशु, महाद्वीप, राज्य, शहर, कोचिंग, गांव, पुस्तक, किताब, पेड़, डॉक्टर, सरपंच, मनुष्य, जूता, बोतल, मेज, ये सभी हैं। प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, अध्यापक, ये सभी हैं, ये जातिवाचक है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर नदी है, ये जातिवाचक संज्ञा है। आगे देखिए बच्चा की भाववाचक संज्ञा है, तो यहाँ पे देखिए बच्चा की भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी, ठीक है। तो इसका बनेगा दोस्तों बचपन। क्या बनेगा? बचपन, ठीक है। बच्चा, बच्चा का बनेगा दोस्तों बचपन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सॉरी बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा बचपन, ठीक है, याद रखना इसका। आगे देखिए दोस्तों इसमें इनमें से भाववाचक संज्ञा है, तो भाववाचक संज्ञा है वो कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए सत्य, ठीक है, सत्य है दोस्तों, ये एक भाववाचक संज्ञा है। क्या है? भाववाचक संज्ञा है सत्य, ठीक है, याद रखना। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर सत्य, ठीक है। आगे देखिए पंडित की भाववाचक संज्ञा क्या होगा, ठीक है। तो मैंने आपको दोस्तों अभी बताया था कि पंडित का जो स्त्रीलिंग है वो क्या होगा, तो पंडिताइन, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा गया है कि पंडित का, पंडित का दोस्तों जो भाववाचक संज्ञा है वो क्या बनेगा, ठीक है। तो इसमें बनेगा दोस्तों पंडित्व, क्या बनेगा? जैसे स्त्री का, स्त्री का अगर अपन भाववाचक संज्ञा करें तो स्त्रीत्व हो जाएगा, ठीक है। और नारी का हो जाएगा नारीत्व, ठीक है। हिंदू का हो जाएगा हिंदुत्व, नौकर का हो जाएगा नौकरी, ठीक है। तो ठीक उसी प्रकार पंडित का क्या हो जाएगा, पंडित्व, तो यानी कि इसमें पंडित है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पंडित है, ठीक है। आगे देखिए इसमें सत्रह नंबर प्रश्न है, मुंबई कौन सी संज्ञा है? तो यहाँ पे मुंबई है, ये कौन सी संज्ञा है? तो मुंबई है ये दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है मुंबई। और व्यक्ति का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो विशिष्ट, यानी कि एक, ठीक है, यानी कि एक। वे शब्द जो एक ही व्यक्ति, एक ही वस्तु या एक ही स्थान विशेष का बोध कराते हैं उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया कि मुंबई, मुंबई आ गया, भारत आ गया, फ्रांस आ गया, यूएसए आ गया, ठीक है। ये सभी हैं, ये क्या हैं? तो ये व्यक्तिवाचक हैं संज्ञा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे देखिए, रमेश कल दिल्ली जाएगा, इस वाक्य में रमेश क्या है? तो इसमें रमेश है वो क्या है? तो वो है दोस्तों संज्ञा, ठीक है। रमेश क्या है? व्यक्तिवाचक इसमें संज्ञा है। आगे देखिए, मालिन का पुल्लिंग क्या होगा? मालिन का पुल्लिंग क्या होगा? तो मालिन का पुल्लिंग हो जाएगा दोस्तों माली, ठीक है। तो इसका right answer B number option सही उत्तर हो जाएगा माली। नेक्स्ट है बीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए हार्दिक चम्मच से खाना खाता है, इस वाक्य में कारक है। हार्दिक चम्मच से खाना खाता है, इस वाक्य में कारक है, तो इस वाक्य में कौन सा कारक है? देखिए कर्ता ने कर्म को करण से, तो यहाँ पे से शब्द का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों करण से, ठीक है, तो इसमें करण कारक का इसमें प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है, पुलिस ने चोर पकड़ा, इस वाक्य में कारक है, तो इस वाक्य में कौन सा कारक है?
इसमें कारक हो जाएगा दोस्तों कर्ता कारक, ठीक है। कर्ता ने, देखिए नए नए शब्द का प्रयोग हो रहा है ना इधर, तो कर्ता ने, कर्ता कारक का प्रयोग हो रहा है इसमें। नेक्स्ट हिंदी में कारक है, तो दोस्तों हिंदी में कारक है वो कितने हैं, तो सबको पता है आठ कारक हैं हिंदी में, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है पिताजी घर में हैं, इस वाक्य में कारक है। देखिए अधिकरण में, नाम तो सुना ही होगा दोस्तों आपने, लास्ट वाला आठवां नंबर का जो कारक है अधिकरण में, ठीक है, लास्ट से एक पहले, फिर लास्ट में संबोधन हे अरे ओ आता है, ठीक है। तो अधिकरण में, तो इसमें देखिए घर, पिताजी घर में है, कहाँ पर है, घर में, तो इसमें अधिकरण कारक आएगा इसमें, तो इसका राइट आंसर अधिकरण कारक, ठीक है। आगे देखिए पुल्लिंग है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कौन सा शब्द है वो इसमें पुल्लिंग है, ठीक है। देखिए शब्द आप यहाँ पे बेचारा लगा सकते हैं, बेचारा और एक है बेचारी, ये शब्द लगा के आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा पुल्लिंग है कौन सा स्त्रीलिंग है, ठीक है। तो देखिए बेचारी जीभ क्या सही मैच हो रहा है क्या, जैसे बेचारी जीभ तो बिल्कुल हो रहा है, बेचारा जीभ थोड़ी होता है, बेचारी जीभ होता है, तो यानी कि ये स्त्रीलिंग है। मणि, बेचारा मणि तो, तो होगा नहीं, बेचारी मणि होगा, तो ये भी इसमें स्त्रीलिंग है। बेचारी खीर, ये भी दोस्तों इसमें स्त्रीलिंग है। बेचारा नीलम, ठीक है, तो यहाँ पे जो नीलम है ये दोस्तों इसमें पुल्लिंग शब्द है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन, सॉरी सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, नीलम, ठीक है। यहाँ पे नाम का नहीं दे रखा, आप सोच रहे हो कि नाम का दे रखा, नहीं नाम नहीं है यहाँ पे, ठीक है। नीलम जो रतन नहीं होता उसका नाम होता है नीलम। आगे देखिए बूढ़ा का स्त्रीलिंग है, तो दोस्तों बूढ़ा का जो स्त्रीलिंग है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा, बुढ़िया, क्या हो जाएगा, बुढ़िया, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा बुढ़िया, ठीक है। आगे देखिए गाय कौन सी संज्ञा है, गाय की संख्या संज्ञा है, तो यहाँ पे देखिए जो गाय है वो कौन सी संज्ञा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। क्या है, जातिवाचक संज्ञा है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि बकरी, भेड़, ऊंट, गाय, भैंस, पशु, ठीक है, ये सभी हैं, ये जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। आगे देखिए इसमें 27 नंबर प्रश्न है, लिखना भाववाचक है, तो दोस्तों लिखना का भाववाचक, भाववाचक क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों लिखावट, ठीक है, क्या हो जाएगा, लिखावट।
लिखना का भाववाचक लिखावट। नेक्स्ट है, आगे देखिए, मैं पानी पी रहा हूँ, इस वाक्य में कारक है, इस वाक्य में कारक है, तो कौन सा कारक है? तो देखिए मैं पानी पी रहा हूँ, तो इसमें कारक हो जाएगा दोस्तों, क्या कर रहा हूँ? कर्म कारक, ये इसमें कर्म कर रहा है ये, ठीक है, पानी पीने का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कर्म कारक का प्रयोग इसमें होगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, पानी को पी रहा है, तो इसमें कर्म कारक। नेक्स्ट है, स्त्री का बहुवचन क्या होगा? तो स्त्री का बहुवचन होगा दोस्तों इसमें क्या, तो वो है स्त्रियां, ठीक है, डी नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, स्त्रियां। आगे देखिए इसमें तीस नंबर प्रश्न है, जिन पदों में किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, विचार या भाव का बोध होता है वे हैं, तो वे कौन सी है? तो वे है दोस्तों, उसको अपन क्या बोलते हैं? संज्ञा, ठीक है, क्या बोलते हैं? संज्ञा। मैंने आपको बताया किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, विचार या भाव का बोध होता है उसे दोस्तों संज्ञा कहते हैं, ठीक है, तो इसका राइट आंसर संज्ञा, द नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, हिंदी में लिंग होते हैं, तो दोस्तों हिंदी में दो ही लिंग होते हैं, एक एक लिंग और एक बहुवचन, सॉरी एक पुल्लिंग और एक स्त्रीलिंग, ठीक है, तो इसका राइट आंसर दो, तो इसमें दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, जिस संज्ञा पद से किसी भाव, गुण, अवस्था, व्यापार आदि का बोध हो रहा है उसे कहते हैं। जिस संज्ञा पद में किसी भाव, गुण, अवस्था, व्यापार आदि का बोध हो रहा हो उसे कहते हैं दोस्तों क्या? उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। क्या कहते हैं? भाववाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए गुण भाव आ गया तो भाववाचक संज्ञा हो जाएगी इसमें। आगे देखिए सोना संज्ञा है, तो यहाँ पे जो सोना है वो दोस्तों जातिवाचक संज्ञा है। क्या है? जातिवाचक संज्ञा है सोना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें हिमालय संज्ञा है, हिमालय संज्ञा है, तो यहाँ पे देखिए हिमालय, हिमालय की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों हिमालय है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है, हिमालय, ठीक है। देखिए पृथ्वी, बुध, शुक्र, शनि, अरुण, वरुण, चंबल, सरयू, यमुना, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, एशिया, भारत, फ्रांस, जयपुर, राजस्थान, ये सभी हैं, ये दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। आगे देखिए संज्ञा के कितने प्रकार होते हैं, तो दोस्तों संज्ञा के तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से? तो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन, ठीक है। आगे देखिए स्त्रीलिंग है, तो दोस्तों इसमें स्त्रीलिंग कौन सी हो जाएगी, तो वो है चिड़िया। आपको यहाँ पे दिख रहा है चिड़िया है, ये एक स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। तो ये इसका right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो यहाँ पे देखिए सीधा सा है, आपको यहाँ पे राम नाम दिख रहा है, ठीक है। जो राम है ये दोस्तों यहाँ पे क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। आगे देखिए अड़तीस नंबर प्रश्न है, शीला कौन सी संज्ञा है? तो दोस्तों शीला भी इसमें कौन सी संज्ञा हो जाएगी बताइए? तो शीला है वो इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा है क्योंकि ये एक नाम है, ठीक है, और एक ही व्यक्ति है शीला, तो इसका राइट आंसर व्यक्तिवाचक संज्ञा। आगे देखिए सुंदरता कौन सी संज्ञा है? तो यहाँ पे देखिए सुंदरता आ गया, सुंदर शब्द था और उसको बना दिया गया दोस्तों सुंदरता, यानी कि इसमें भाव का प्रयोग हो रहा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें भाववाचक का इसमें प्रयोग हुआ है, ठीक है, भाववाचक संज्ञा का इसमें प्रयोग हुआ है, ठीक है। सुंदरता का, सुंदर का, सुंदर शब्द था, इसका दोस्तों भाववाचक किया तो सुंदरता हो गया, ठीक है। आगे देखिए चालीस नंबर प्रश्न है, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का बोध हो वह है। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम का बोध हो उसे क्या कहते हैं? उसे दोस्तों व्यक्तिवाचक कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक कहते हैं उसको। आगे देखिए दोस्तों इसमें इकतालीस नंबर प्रश्न है, करुणा कौन सी संज्ञा है? करुणा कौन सी संज्ञा है? तो दोस्तों ये भाववाचक संज्ञा है करुणा, ठीक है। कौन सी संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा है करुणा, ठीक है। आगे देखिए बहु का बहुवचन है, तो दोस्तों बहु का बहुवचन क्या हो जाएगा? तो वो है बहुये। क्या हो जाएगा? बहुये। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा बहुये, ठीक है। आगे देखिए हिंदी में वचन है, तो दोस्तों हिंदी में कितने वचन होते हैं? तो दोस्तों इसमें देखिए हिंदी में दो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन, ठीक है, याद रखना दो वचन होते हैं हिंदी में। आगे देखिए इनमें से जातिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो इनमें से जातिवाचक संज्ञा है वो दोस्तों नदी है। कौन सी है? नदी है, वो इसमें जातिवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट है कसना की भाववाचक संज्ञा है, तो कसना की भाववाचक संज्ञा क्या हो जाएगी? तो वो है कसावट। क्या हो जाएगा? कसावट। जैसे लिखना है, लिखना का भाववाचक क्या बनेगा? तो मिलावट, ठीक है, ठीक है। और जैसे बनावट, दिखावट, ये सभी शब्द हैं, ये भाववाचक संज्ञा के शब्द हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कसावट। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसका हो जाएगा। ये दोस्तों मैंने प्रश्न आपको संज्ञा से संबंधित करवा दिए हैं। कल अपना सर्वनाम से संबंधित टॉपिक, टॉपिक आएगा और उसके भी मैं आपको टॉप पचास प्रश्न करवाऊंगा, ठीक है। आज के इसमें पाँच प्रश्न कम है तो कल अपन पूरे करेंगे इसमें, ठीक है।
कल अपना टॉपिक रहेगा संज्ञा का, तो Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। अगर आपने पिछली क्लासें अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा हिंदी नहीं सामान्य हिंदी व्याकरण प्रश्नोत्तरी के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।